अधिए हैलो गाइज वेलकम टू माई YouTube चैनल सीखे टेकनिकल हेल्फ मैं आपका अपना फ्रेंड सीखे फ्रेंड्स हम आज आपको हम रोलर के बारे में जानकारी देने वाले हैं हम रोलर को कैसे यूज करते हैं हम रोलर क्या होता है कैसे वर्ग करता है इन सभी के बारे में आ प्रेंड्स हम हम रोलर के पास पहुंच चुके हैं यह हमारा हम का रोलर है इसको आप देख सकते हैं यह हम का रोलर सिंगल ड्रम का है दो प्रकार के हम रोलर आते हैं सिंगल ड्रम का भी आता है ड्वल ड्रम का भी आता है यह हमारा सिंगल ड्रम का रोलर है देख सकते हैं आप प्रेंच रोलर वर्क कैसे करता है यहां से हम जानेंगे यह अपना इस्टेरिंग हो गया यहां पर की लगाने के लिए हो गया यह अपना स्लो और स्पीड में करने के लिए हो गया स्पीड और स्लो में करने के लिए जब हम रोलिंग करते हैं तो स्लो में रखते हैं और यदि हम रनिंग कर रहे हैं तब स्पीड यहां पर नीचे करेंगे तो ये लो होगा यहां से पर करेंगे तो ये हाई कंपेक्शन होगा यह कंपेक्शन का बटन हो गया यहां आपको मेटर दिख रहा होगा और यहां पर यह लीवर होता है इसका लीवर दो प्रकार से वर्क करता है फारवर्ड रिवर्ज बीच में किया तो न्यूटल हो जाता है फिर वहां से रोलर हिल नहीं सकता ना तो आगे जाएगा और ना ही बैक पे जाएगा यह इसकी लेटर होता है मैक्शिमम यहां बैक किये तो मिनिमम और यहां पर आपको यह दिख रहा है यह हॉर्ण का बटन है यह हॉन का बटन हो गया यह मैन स्विच हो गई यहां से सिधा एमर्जेंसी बटन है यहां सिधा दवाय बंद हो गया इसकी वाल इसको ऐसे घुमा के उपर कर देंगे यह यदि लगा हुआ है तो आपका पावर कटर रहेगा जिसके वज़े से आपका रोलर इस्टार्ट न आने जाएं पहले यह सभी चेक कर लें ऑजी और यह अपका होता है हैंड ब्रेक, हैंड ब्रेक जब कहीं पे रोलर खड़ा करें तो हैंड ब्रेक लगा दें, हैंड ब्रेक लगने के बाद आप का रोलर वहां से धिलेगा नहीं प्रेंट्स रोलर में आप सोच रहे होंगे ब्रेक नहीं होता है इसको आप लेबर को जितना आगे करेंगे तो आगे आपका रोलर जाएगा जितना बैक पे जाएगा और यहां पर बीच पर कर देंगे तो आप का रोलर वहीं पर खड़ा हो जाएगा वहां से नहीं हिलेगा तो इसका जो ब्रेक है तो ब्रेक इसी में दिया रहता है मैं आपको दिखा दूँ यहां से यह जो दिया हुआ यह ब्रेक का है यह लीवर के साथ अटेच है यह ब्रेक का है तो जो ब्रेक है तो इसी लीवर में रहती है तो फ्रेंड्स आज की लिए इतना ही फिर मिलेंगे अगले वीडियो पर